हालो एस्टुडेंट्स मैं हूँ प्रणॉम नर्याड और अभी मैं आपको साइक्लो एलकेंज का नमेंट्रेशर करना बताऊंगा जिसमें की तीन सब्सुडेंट होता है चारात रज़िन विद्यासी कनफीज रहते हैं या फिर सम्रूड यूज करने वे काफी समय लगता है तो बड़ा सिंपल सा कॉंसेप्ट है इस तरह कोष़ियन में आपको क्या करना है मुख समस्या इसमें नम्बरिंग को लेकर होता है तो नम्बरिंग को लेकर के जो समस्या वो तुरंत आपको मैंसुल दोता हूँ जहां तक वही बात नाम देने की तो आप जानते हिए कि सब्सेश्वेंट का नाम हमेशा अलफाबेटिकल ओर्डर में ही देना हो नम्बरिंग, अब यहां नम्बरिंग को ध्यान दिएगा नम्बरिंग हम लोग इस तरह से करेंगे पहला नम्बर उसको देंगे जिसके वैसे दूसरा पोजिशन हमको मिनिमम मिले, मिनिमम नम्बर मिले और अगर दूसरा में ताई हो रहा है तो दूसरा वो कहलाएगा जिसके वैसे तीसरा को पोजिशन मिनिमम मिले यह पहला वो जिसके वैसे दूसरा को पोजिशन मिनिमम हो अब दूसरा वो जिसके वैसे तीसरा का पोजिशन मिनिमूम हो सिंपल सा कॉंसेट है इसे अब इस कोज़न में देखिए ये इथाइल इथाइल को हम पहला कह रहे हैं तो मिथाइल दूसरा हो जाएगा लेकिन मिथाइल को भी हम पहला कह सकते हैं कि अगर मिथाइल को पाला करेंगे तो इथाइल दूसरा हो जाएगा लेकिन जब मिथाइल को पाला करते हैं तब इस इथाइल का पच्वा पोजिशन मिलता है लेकिन जब इथाइल इस इथाइल को हम पाला करते हैं तब इस इथाइल को चौथा पोजिशन मिलता है और आप कि 45 से कम है इस लिए यह नंबरी सभी है जो इपोर्ड पर किया हुआ है बाइट वहाँ से सेंक्षैक्ट यहां इस सत्वें को तो पहला करताने कादिकार हैं नहीं चाहिए तो आप ट्लॉक्वाइश आइट्चन है या इनटी क्लॉक्वाइश आइट्था अइन मूव करें इ प्राइं लेकिन फिर वही बाद कि कि इसके वैसे दूसरा हो रहा है 30 सुप्सट्यट्ट को चौथा पॉजिशन मिल्दास लेकिन इसके व्ज़़ी सो पहार ले लेते हैं तो इसको क्या मिलेगा पाच्वा पोजिशन मिलेगा फिरसरी रीजन चार पांट से कम होता है नम्बरिंग के दोरान हमेशा मिनिमूम नम्बर तिखने का प्रयास करना है तो इसे साब से ये नम्बरिंग जो किया हुआ है वो सही है और नाम आप जानते हैं किस तरह से दिया जाता है जी सबसे प्रहे सब्सक्रिंग का नाम दिखना है उसका पोजिशन बताना है और पोजिशन बताते समय नम्बर को कॉमा हर सेप्रेट करना है और नम्बर और वर्ड के बीच हईफन रहना चाहिए थैंक यू पसंद आया हो लाइक करें, सेर करें, सबस्क्राइब करें और पसंद नहीं आया हो तो अपना कीमती कॉमेंट जेना ना भुलें थैंक्स, वन्स अगें